यूपी में गर्मा रहा है कि द्रेग्री राज मंत्री अजमिश्टर टेनी का मुद्दा एविपनियू सी वोटर के सर्वे के मुताबिक 62 फीस सदी लोगों ने कहा S.I.T. रिपॉर्ट के बाद अजमिश्टर टेनी को स्तीफा देना चाहिए A.V.P. News सी वोटर के सर्वे में अखिलेश आदव की यात्रा में उम्रे जॉन सेलाब को लेकर पूछा गया सवार 53 फीस सदी लोग बोले देखने आ रही है भीर जबकी 47 फीस सदी लोगों ने कहा वोट पर होगा असर सर्वे के मुताबिक 46 फीस सदी लोगों का माना है कि यूपी में चुनाव अब मोधी बनाम अखिलेश हो गया है जबके 31 फीस सदी लोग इस से इतिफाक नहीं रखते ABP News का श्रवपाल यादव का बड़ा बयान बोले मैंने अखिलेश को मुख्य मंत्री माल लिया है यूपी चुनाव अखिलेश के नेत्रतों में ही लड़ा जाएगा सीटों को लेकर कोई जगडा ने निशाद आरक्षण के मुदे पर ओम प्रकाश राजभर का बीज़पी पनिशाना कहा बीज़पी आरक्षण पर नाटक कर रही है उत्रखन के बड़े नेता और बूर्विसियम हरी श्रावत का कॉंग्रिस पर बड़ा सवाल त्विटर पर लिखा मुझे संगठन से ही सहयोग नहीं मिल रहा मदद तो छोड़िए संगठन तो नकारात मक्भूमे का निभा रही है अबी तक जितनी पार्टियां थी सब ने गोवा को लूटने में कोई कसा ने छोड़ी पहली इमानदार सरकार हम देंगे अजय मिश्रतीनी को लेकर विपक्ष का केंदर सरकार पर हमला हम यूनिफाइड तरीके से हम धरना करेंगे प्रदर्शन करेंगे अपने हमने राज्यों में इसको मांग उठाएंगे तो ये सलता रहेगा जब तक वो इस्तिफा ना प्रियांका गांधी के आरोप का केंदर सरकार ने लिया संग्यान सूचना प्रद्योगी की मंत्राले दे सकता है जांच की आदेश प्रियांका ने कहा था बच्चों का इंस्टाग्राम अकाउंट हैक हो रहा है मारष बीजेपी अध्यक्षी चंद्रकांत पाथिल का उध्व ठाक्रे को लेकर बड़ा बयार कहा बेमारी की वज़े से उध्व ठाक्रे अगर सीम पर छोड़ते हैं तो फिर पत्नी रश्मी या बेटे आदेट्य ठाक्रे को सीम बना सकते है उन्होंने जीत नहीं करने चाहिए नहीं हाना चाहिए लेकिन इसी वे चार्ज देना चाहिए उद्व ठाकरे की जगे रश्मी ठाकरे आदेते ठाकरे को सीम बनाने के चंद्रकांथ पाटिल के बयान पर NCP सांसद फॉजया खान का निशाना कहा अपनी हद में रहे चंद्रकांथ पाटिल चंद्रकांथ पाटिल के बयार पर केंद्रि मंत्री रामदास आठवले बोले तब्या ठीक नहीं है तो दिवेंदर फड्नम 20 को सीम बना दे उन्थव बीज़ोपे के साथ आने का अच्छा मौका विपक्ष के लगातार हो रहे हमले पर शिवसेना का बयान उद्व ठाकर के मेटे आदित ठाकरे बोले सीम की तब्यत ठीक है पर यह कुछ और आहिम खबरे आपको बता देते हैं फटा फटा नाजमाई देश में कोरोना के नए वारियंट ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर के निसरकार चिंतित प्रधार्मन्स्री नरेंद्र बोली ने आज कोरोना की स्तितिकी समीक्षा के लिए बुलाई बैठक दिले के सीम अर्विन केश जिवाल सुबा ग्यारा बजे कोरोना के हालात पर बैठक करेंगे ए एस्पिताल में बैड, ऑक्सिजन, दवाईयों समेथ होम आईसोलेशन की तैयारियों यूपी मैलिकर के इगलास में चौदरी चरंट सिंग की जयनती पर आज समाजवादी पार्टी और आर्रेल्डी की साजा रेली अखिलेश और जैनत होंगे शामिल, पी-एम के रेल अलर्ट के जवाब में लाल और हरी टोपी पहन कर पहुंचेंगे दोनों पार्टियों के कारेकरदा किंद्रे साड़क परिवाद मंत्री नेतन गटकरी आज पश्चमी उपी में कई हाइवे प्रोजेक्ट कर शेला नियास करेंगे मेरट दिल्ले एक्स्प्रिस्वे का लोकारपन भी करेंगे लखनों में बीस्प्रे देख्ष महावती आज सुबा साड़े ग्यारा बजे प्रेस कांफरेंस करेंगी पार्टी पतादिकारियों के साथ बैठक भी करेंगे तो कुछ और खबरे देखते हैं टेज रफ्तार के साथ पंजाब की सीम चन्नी की आज 32 किसान संगटनों के साथ बैठक कर्ज माफी मुकदमे वापसी आंदलन में मिर्त किसानों के परिवारों के कदस्वे को नौक्र देने समेथ कई मुद्धों पर होगी चर्चा बैठक से पहले किसानों पर दर्द एफाईया रद करने के दियनिरतेश पंजाब में चन्नी क्याबिनिट की आज बैठक चुनाव को देखते हुए कई एहम मुद्धों पर चर्चा होने क्यों किसानों को लेकर अभद्र टिपड़ी का मामला फिल्म अबनेतरी कंगना आज मुंबई पुलिस के सामने पेश हो सकती है 23 जन्वरी को होगी उत्तर प्रदेश में टीटी की परिक्षा पिछले महीने पेपर लीग होनी की वज़ा से रद्द करना पड़ा था टेस्ट अखलेश यादक की कोविड जांच रिपोर्ट नेगेटिव पत्नी डिमपल और बेटी करोना संक्र बित सीम योगी ने डिमपल और अखलेश से फोन पर बात कर जाना हाल चाहा इटावा के जंगल सफारी में देखिया अखलेश यादव लोगों से भी मिले अखलेश न लगाया मास्क अखलेश की पत्नी डिमपल यादव कोविड पॉजिटिव है देश में ओमिक्रोन मरीजों के संक्या 220 की पार के रिल में नौ एहमतबाद में पांच नए मरीजों की पुष्टी हर्याणा की करनाल में पुर्थगाल से लोटा शक्स पॉजिटिव पाया गया दिल्ली में तेजी से बढ़ रहे हैं करोना के मामले 24 घंटे में 125 नए मामले आए सामने 6 महिने में एक दिन में सबसे ज्यादा केस अब को रखे आगे झाल